Ravish कुमार और द क्विंट के बीच मारामारी, द क्विंट को गोदी मीडिया बताने पर जूतम पैजार। द क्विंट की फाउंडर ने रवीश कुमार को सिखाया सबक। पत्रकार हो तो फैक्ट चेक कर लेते रवीश कुमार। यह हेडलाइन जो कि अभी आपने देखी है, वही आज की वामपंथी मीडिया की वास्तविक तस्वीर है। गौतम अडानी ने NDTV खरीद लिया तो रवीश कुमार ने इस्तीफा दे दिया, लेकिन दुनिया के इकलौते ईमानदार और निष्पक्ष पत्रकार इस्तीफा देने के बाद चुप कहां रहने वाले थे। उन्होंने अपने ही भाई बंधुओं की कलई खोलनी शुरू कर दी। करण थापर को दिए इंटरव्यू में उन्होंने द क्विंट को बिका हुआ बताया तो द क्विंट की संस्थापक और सीईओ रितु कपूर भी मैदान में हथियार लेकर उतर आई। दोनों के बीच अब जमकर जूतम पैजार मचा है। नमस्कार, आप देख रहे हैं टीएफआई, जो है देश का सबसे विश्वसनीय ऑल्टरनेट न्यूज मीडिया पोर्टल, और मैं अवनीश तिवारी आपको बताऊंगा रवीश कुमार और द क्विंट के बीच उस मसालेदार लड़ाई के बारे में जिसे किसी भी कीमत पर मिस नहीं किया जाना चाहिए। दरअसल हाल ही में बेरोजगार हुए पत्रकार रवीश कुमार ने दूसरे बेरोजगार साथी पत्रकार अजीत अंजुम को इंटरव्यू देकर अपना दर्द बयां किया था, जिसके बाद अब हाल ही में रवीश कुमार पुरानी वामपंथी विचारधारा से ग्रस्त बेरोजगार पत्रकार करण थापर को इंटरव्यू देने पहुंचे, जहां ईमानदार पत्रकार रवीश ने कहा कि अगर गौतम अडानी को किसी न्यूज चैनल से महान पत्रकारिता करानी थी तो उन्होंने द क्विंट में भी पैसे लगाए थे। क्विंट ने कौन सी महान पत्रकारिता कर ली? क्या उन्होंने क्विंट के जरिए कुछ नया बताया? रवीश राजा के इतना कहते ही द क्विंट की सीईओ रितु कपूर ने रवीश कुमार को लताड़ लगा दी। रितु कपूर ने कहा कि अरे रवीश कुमार, थोड़ा फैक्ट चेक ही कर लेते, या नहीं कर पा रहे थे तो गूगल पर सर्च ही कर लेते, पता कर लेते कि द क्विंट की ओनरशिप किसके पास है। कभी द क्विंट के दुलारे रवीश कुमार अब उसे ही गोदी मीडिया बताने लगे हैं, जिससे दोनों के बीच स्थिति जूतम पैजार वाली हो गई है। यहां ध्यान दीजिए कि रवीश ने अपने इस इंटरव्यू में यह भी कहा कि भारत के सबसे अमीर गौतम अडानी ने जीरो टीआरपी एंकर को नौकरी से निकालने के लिए NDTV को खरीदा है। गौतम अडानी को कुछ और काम तो है नहीं, उन्हें तो बस तीन लोगों की व्यूअरशिप वाले एंकर को नौकरी से हटाना है, जिनके प्रोग्राम को एक बार प्रोड्यूसर और दो बार तो स्वयं रवीश कुमार ही देखते हैं। वामपंथियों के दुलारे रवीश कुमार को अभी भी यही भ्रम है कि अडानी ने NDTV इसलिए खरीदा जिससे रवीश को नौकरी से निकाला जा सके, उन्हें बेरोजगार किया जा सके। शायद आपको भी ये बात मनोरंजक ही लगेगी, अगर आप इसका तथ्य खोजने बैठ जाएंगे तो आपको उसमें निराशा हाथ लगेगी। लेकिन जब से रवीश ने NDTV से इस्तीफा दिया है, तभी से रवीश वामपंथियों को भ्रम में रखे हुए हैं। रवीश कुमार जोरों शोरों से इस बात का प्रचार कर रहे हैं, लेकिन प्रश्न यही है कि आखिर दुनिया के इतने बड़े अरबपति एक ऐसे एंकर को जिसे कोई देखना पसंद न करता हो, जिसकी टीआरपी जीरो हो, उसे नौकरी से निकालने के लिए इतना बड़ा दांव क्यों लगाएगा? ये बातें दूर दूर तक मेल नहीं खाती है। इन बातों का कहीं कोई आधार नजर नहीं आता। फिर भी रवीश कुमार वामपंथियों को दिलासा देने के लिए झूठी अफवाह फैलाने का काम कर रहे हैं। लेकिन इस बार तो बेरोजगार रवीश कुमार ने द क्विंट को ही गोदी मीडिया कह दिया, जिससे वामपंथियों के दो बड़े चेहरों में जूतम पैजार हो गया है।